अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। आज की वीडियो में है सो अपन जो कि कल एसएससी का रिज़ल्ट आया था उसके रिगार्डिंग जो बच्चे ऑल पास हो गए और जो बच्चे ऑलरेडी पास हो गए उन लोगों के रिगार्डिंग थोड़े स्ट्रीम्स को लेके डिस्कस करेंगे। एंड then रही बात इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स जो कि फेल हो गए उन लोगों को Re-verification रिकाउंटिंग के लिए फिफ्थ सितंबर से चांस है, उसके बारे में भी कौन से बच्चे अप्लाई करना कौन से बच्चे अप्लाई नहीं करना उसके बारे में देखेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी समझ में आए। वीडियो शुरू करने से पहले जो भी नए हजरात हैं आप सभी से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि वो लोगों को भी मज़ीद इन्फॉर्मेटिव अपडेट मिल सके। जैसे क्या है बोले तो कल एसएससी का रिज़ल्ट आया, मेरा भी स्टूडेंट ला के मिठाई विठाई दिया, मस्त तो खुश खुश हो गया। अब इंटर में एमपीसी ले तुम बोला था, पहले तो मैथ्स में फ़ेल हो गया था, तो खैर वो सेकेंडरी है। मगर मेरा इंटेंशन क्या है ये वीडियो बनाने का, मैं ऑलरेडी दो वीडियोस बना दिया, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आई बटन में दे दूँगा। What is career के ऊपर ज़रूर देखिए कॉलेज ज्वाइन करने से पहले। और कई सारे बच्चे स्ट्रीम को सी लेना बोल के कंफ्यूज है, तो आप स्ट्रीम चूज़ करने से पहले ये दो वीडियोस पूरा देखो समझो। क्यों बोले तो ये वीडियो में है ना मैं बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट्स कवर करा, जैसा कि फॉर एग्जांपल career क्या है, आपको क्या करना है। मतलब आजकल बच्चे अक्सर क्या करते हैं मालूम, या तो ट्रेंड के हिसाब से जाते या फैमिली प्रेशर के हिसाब से जाते। जैसा कि घर में मम्मी ये बोले, भाई ये बोले, पप्पा ये बोले, कर लेंगे बोल के रहता, या फिर नहीं तो ऐसा रहता दोस्त दोस्त क्या करा सी ई सी लिया हम भी सी ई सी ले लेते, दोस्त बाई पी सी लिया हम भी बाई पी सी ले लेते, दोस्त एम पी सी लिया हम भी एम पी सी लेते, मगर दोस्त तो आगे बढ़ जाता, आपको समझ नहीं आता सब्जेक्ट, वहाँ का वहाँ रुक जाते। तो सोचो क्या है क्या नहीं है, आप किस में अच्छे हैं या फिर आपका इंटरेस्ट किस में है, ये चीज़ें बहुत मैंडेटरी रोल अदा करते। तो आज की वीडियो बनाने का यही रीज़न है कि आप लोगों को थोड़ा career गाइडेंस दे दूँ और आप लोगों को चूज़ करने में थोड़ा हेल्प मिल गया तो आपको क्या है मालूम बूस्टअप रहता। तो वही इंटेंशन से मैं सोचा जो कि कल बच्चे रिज़ल्ट आए, रिज़ल्ट क्या आया मुझे कमेंट करके बताइए, सर ये आया ये आया, फेल हुए सो स्टूडेंट्स भी कमेंट करिए। देखो भाई गलत नहीं है, देखो अल्लाह की मर्ज़ी है, फेल पास तो किस्मत में लिखे हुआ है। अगर अपन फेल हो गए बोल के क्या ज़िंदगी रुकने जाती, एक साल ब्रेक लो, लाइफ एंजॉय करो, फिर डिसाइड करो, फिर आगे बढ़ो, फिर नेक्स्ट टाइम आगे बढ़े तो ऐसा आगे बढ़ो कि लोग देखते रह जाना। अब देखो आपको कई सारे एग्जाम्पल्स है जो कि फेलियर ही दुनिया में क्या क्या की बड़े नामा करे। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप पास हुए तो आपको अच्छा फ्यूचर रहेगा, बल्कि वैसा नहीं है।
पास हुए गुड, फेल हुए वेरी गुड, मगर नेक्स्ट टाइम आप उसको सबक के तौर पे लेके आप उसके ऊपर मेहनत करें तो आपको एक अचीवमेंट है। आप नहीं खाली ले लिए, टाइम पास कर लिए, वैसा बोले तो नहीं होता। आप देखो कई सारे फेलियर्स है, सो क्या क्या की नाम करे, तो टेंशन की बात नहीं है। प्लान करिए, मेहनत करिए। पहले वो दो वीडियो ज़रूर देखिए, क्यों बोले तो हो सकता मैं आपके career चूज़ करने में थोड़ा बहुत हेल्प कर लिया तो अच्छी बात है। क्यों बोले तो भाई लाइफ में क्या है मालूम, मेरा इंटेंशन क्या है, काश बोल के लफ्ज़ नहीं आना। मतलब अब आप आपको टाइम है, स्ट्रीम डिसाइड करिए, उसके ऊपर मेहनत करिए, आपका फ्यूचर सिक्योर करिए। कल को लाइफ में ये चीज़ नहीं आना, अरे काश मैं ये कर लेता था तो ये हो जाता था, काश मैं वो कर लेता था। मैं मेरे फ्रेंड सर्कल, मेरे स्टूडेंट्स, आठ साल से जो टीचिंग करता हूँ मैं, उसके अंदर ये चीज़ बहुत देखा कि लोग क्या करते, फैमिली के प्रेशर में आके दोस्तां बोले, दोस्तां करे बोल के करके पूरी एजुकेशन लाइफ पूरी डिस्ट्रॉय कर ली। मतलब पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं आ रहा, बैकलॉग से क्या करना क्या नहीं करना। तो ये गलती मत दोहराइए। पढ़ाई क्या है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। देखो education plays a vital role. Education क्या है बोले तो आपको एक रेस्पेक्ट दिलाता है, ये बात याद रखो। आपको जो सोसाइटी में है ना, आपको रेस्पेक्ट दिलाने वाली एजुकेशन फील्ड है। जैसा कि फॉर एग्जांपल देखो, जाहिल भी कमा रहा, पढ़ा लिखा भी कमा रहा, मगर दोनों में फ़र्क क्या है बोले तो मैनर्स का फ़र्क है। अब देखो जाहिल क्या है बोले तो उन्हें क्या करता, बात करते करते गुस्से में आ जाता, मतलब एक अलग ही वे से डील करता। तो जब आप एजुकेटेड रहना तो आपका नॉलेज भी आ जाती, देन आपका पेशेंस आ जाता, मैनर्स आ जाता। और आपको मालूम होना चाहिए एक ज़बान एक ऐसा वेपन है जिससे पूरी दुनिया जीत के निकल सकते हैं अपने लिए। तो हदीस में भी है, मतलब दोज़ख में क्या है मालूम, नमाज वो ये नहीं, आपकी ज़बान है। अगर आप ज़बान को सही नहीं इस्तेमाल करें ना, वही चीज़ आपको दोज़ख में लेके जाने काफ़ी है। मतलब माँ बाप का हक, नमाज, ज़कात, ये सब सेकेंडरी है। एक ज़बान एक ऐसी चीज़ है, आप इसको अच्छे से इस्तेमाल करना सीख लिए ना, मतलब किसी का दिल नहीं तोड़ना। लोग क्या करते हैं आजकल, दिखावा, शो ऑफ। एक कमज़ोर बच्चा मिल जाता उसको है सो हम थोड़ा टाइम पास कर लेंगे। अरे भाई उसकी प्लेस में आप भी रह के सोचो। तो मेरा बोलने का इंटेंशन क्या है कि आप इस पर फोकस करो, ये वीडियो जाके देखो, कुछ भी टॉपिक्स पे चाहिए sir, M P C stream, C E C stream, B P C stream क्या है डिटेल में बताइए, इसके अंदर क्या क्या ऑप्शन है वो भी देखेंगे। एंड रह, रही बात इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स जो कि फेल हो गए, इसके अंदर री वेरिफिकेशन री काउंटिंग में अप्लाई करना चाह रहे, तो उन लोगों के लिए क्या है बोले तो कई सारे फिफ्थ सितंबर से है सो आप लोगों को रीवेरिफिकेशन स्टार्ट हो रहा प्रोसीजर। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जो भी स्टूडेंट्स अगर पाँच मार्क्स कम आए तो आप अप्लाई करिए, और एक तो कॉन्फिडेंट है तो अप्लाई करिए। कल मेरे एक स्टूडेंट आया, सर मैं है सो रीवेरिफिकेशन को अप्लाई करता हूँ सर बोल के बोला। तो मैं पूछा पहले आप पेपर कितना लिखे मुझे बताओ बोले, तो वो बोल रहा कि सर मैं खाली दो एल ए क्यूज़ लिखा हूँ अपनी से। ठीक है चलो ओके। एंड then मैं बोला और क्या लिखे बोले, तो दो एस ए क्यू सामने वाले कन से देख के लिखा और तीन वी एस ए क्यूज़ लिखा। तो मैं बोला उसको सेवेंटीन मार्क्स आए। अब उसको अब देखा गया तो सेवेंटीन मार्क्स आए बोले, तो अब उसको twenty six twenty seven marks में पास होने के लिए होना ना। अब उन्हें लिखा दो एल ए क्यूज़, दो एल ए क्यूज़ के चलो फोर्टीन मार्क्स भी पकड़ लिए आप, तो फोर्टीन मार्क्स भी पकड़ लिए तो दूसरे हो सकता है उसको कंफर्म ही नहीं है कि सही लिखा गलत लिखा। मैं बोला अगर आप four to five L A Qs confirm लिखते थे एंड then थोड़ा S A Q L A Q लिख वी एस ए क्यूज़, तो आप इजीली जा सकते थे। मैं खुद सजेस्ट करता था। तो वैसे काम मत करिए, प्लान करके करिए। ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। कुछ भी डाउट है तो कमेंट करिए। कुछ भी टॉपिक्स पे वीडियोस चाहिए तो बोलिए, मैं इंशाल्लाह ज़रूर कोशिश करूँगा वीडियो बनाने की। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।